जी स्टूडेंट, हमने जो है MDCAT session 2022 start किया हुआ है, अ, उसमें जो है हम मैक्सिमम फाइव mcqs कर सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 25, 26 जो है आज का हमारा पहला क्वेश्चन है। इसमें कह रहा है कि relativistic machines was developed by Albert Einstein. Okay, question number 27 है frame of reference stationed on earth is approximately an example of inertial frame of reference. तो इनर्शियल फ्रेम है, option is the correct option question number 27 का। ओके, क्वेश्चन इजी है। क्वेश्चन नंबर 28 है the horizontal range of projectile is maximum when it is thrown off at what angle. Question number 28 का ऑप्शन डी है, ऑप्शन बी है 45। और इस तरह हमने रेंज के लिए ये इक्वेशन पढ़े हुए है कि रेंज जो है V square sine V V I square sine two theta divide by g. Okay, जब हम एंगल 45 पुट करेंगे तो 2 मल्टीप्लाई 45 दैट विल बी 90 और साइन 90 पे जो है हमारा रिजल्ट मैक्सिमम आता है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन बी ही है। ये प्रूफ है, बाकी इस पर एक्सपेरिमेंट जो है वो भी की गई है। तो option B is the correct option. A collision in which the kinetic uh, energy is not conserved is called inelastic collision. Simple है। Uh, question number 30 है to get a resultant displacement of 10 meter two displacement vector magnitude 6m and 8 meter should be combined uh, perpendicular to each other. वो इस तरह के अगर हमें रिजल्टेंट फाइंड करनी होगी तो हम a square plus b square इस तरह लिखेंगे। ए की जगह हम क्या है 6 है तो 6 का स्क्वायर 36 प्लस ये क्या है 8 है, 8 का स्क्वायर 64 इस तरह आ सकता है। Under root hundred, under root hundred को हम 10 भी लिख सकते हैं। ओके, तो इस अगर हम 6 और 8 मीटर को परपेंडिकुलर करें तो उसका जो रिजल्टेंट हमारे यहाँ आते हैं वो 10 मीटर ही आती है। तो option D is the correct option. तो ये था हमारा आज का लास्ट mcqs। अगर आपको हमारी छोटी सी वीडियो अच्छी लगी हो तो please subscribe to my channel. देखने और सुनने का बहुत बहुत शुक्रिया। Thanks for watching.